भाई, हम इंडियंस के लिए एक बहुत ही बड़ी अचीवमेंट होती है जब भी हम किसी प्रॉपर्टी को परचेज करते हैं। हम अपने सारे जीवन की जो मेहनत की कमाई होती है वो प्रॉपर्टी के इन्वेस्टमेंट में लगा देते हैं। ऐसे में अगर बाय चांस अनफॉर्चुनेटली कहीं पर कोई प्रॉपर्टी में फ्रॉड निकल आए या फिर कोई लीगल डिस्प्यूट निकल आए तो ये हमारे लिए एक बहुत ही बड़ा पेन पॉइंट बन जाता है। सो, ऐसे में किन किन बातों का हमें ध्यान रखना चाहिए जब भी हम कोई प्रॉपर्टी परचेज कर रहे हैं एंड क्या होता है पूरा प्रोसेस एक प्रॉपर्टी को परचेज करने का, ट्रांसफर का, वो आज की वीडियो में हम देखने वाले हैं। So welcome to StudyIQ, my name is Chand Kuba and अगर आप मुझसे जुड़ना चाहें तो इनमें से किसी भी माध्यम से मुझसे जुड़ सकते हैं। सबसे पहले तो हम यहाँ पे समझेंगे कि पूरा प्रोसेस क्या होता है प्रॉपर्टी ट्रांसफर का। देखिए भाई, यहाँ पर दो पार्टीज बेसिकली इन्वॉल्व होती हैं प्रॉपर्टी ट्रांसफर में। एक होता है बायर, लेट्स से बी हमारा बायर है एंड एस हमारा सेलर है। सेलर के पास एक घर है एंड उस घर को वो सेल करना चाहता है और बायर उस घर को परचेज करना चाहता है। सबसे पहला जो यहाँ पर स्टेप होगा वो होगा नेगोशिएशंस, यानी कि ये दोनों के बीच में बातचीत होगी, नेगोशिएशंस होंगी एंड ये दोनों एक पॉइंट पर अग्री करेंगे एंड ये देखेंगे कि एक घर की जिसको वो खरीदना और बेचना चाहते हैं उसकी क्या वैल्यू है। Let's say यहाँ पर ये दोनों अग्री करते हैं कि इस घर की जो है वैल्यू एक करोड़ रुपए है, बायर उसे एक करोड़ रुपए में खरीदने को तैयार हुआ, सेलर एक करोड़ रुपए में बेचने को तैयार हुआ। अगला स्टेप क्या होगा नेगोशिएशन के बाद? अगला होगा जी एडवांस पेमेंट। एक करोड़ की लगभग दस परसेंट जो पेमेंट होती है वो एडवांस में यहाँ पर कर दी जाती है बायर के द्वारा सेलर को। सो let's say यहाँ पर दस लाख रुपए जो है एडवांस पेमेंट कर दी जाएगी किसके द्वारा? बायर के द्वारा सेलर को। फिर एग्रीमेंट टू सेल तैयार होगा। एग्रीमेंट टू सेल बेसिकली एक करारनामा होता है। इसमें क्या लिखा होता है? बेसिकली इसमें लिखा होता है कि भाई किस दिन यहाँ पर जो बायर है वो सेलर को यहाँ पर फाइनल पेमेंट करेगा। Let's say यहाँ पे तीन महीने का टाइम दिया गया कि भाई तीन महीने में बायर ने सेलर को फाइनल पेमेंट करनी है एंड रजिस्ट्रेशन करवानी है। साथ ही में यहाँ पे लिखा होता है कि भाई अगर buyer in the mean time यहाँ पर प्रॉपर्टी खरीदने से मना कर दे तो उसके ऊपर क्या पेनल्टी लगेगी, अगर seller in the mean time property बेचने से मना कर दे तो उसके ऊपर क्या पेनल्टी लगेगी। अल्टीमेटली यहाँ पर मान लीजिए तीन महीने पूरे हुए, यहाँ पर जो है उसके बाद फाइनल पेमेंट यहाँ पे बायर के द्वारा जो नब्बे लाख रुपए बचा था वो कर दी गई किसको? सेलर को। उसके बाद क्या होगा, यहाँ पे सेल डीड तैयार होगी। अब सेल डीड क्या होती है? बेसिकली ये एक ऐसी डॉक्यूमेंट होती है जिसमें यहाँ पे प्रॉपर्टी की सारी डिटेल्स लिखी जाती हैं। प्रॉपर्टी की डिटेल्स में यहाँ पे बताया जाता है कि भाई घर का नंबर क्या है, गली कौन सी है, एरिया क्या है एंड घर का सारा जो भी डिटेल्स हैं, कितने फ्लोर्स हैं, वो सब यहाँ पर बताया जाता है। उसके बाद यहाँ पर ऑनर जो जो बायर है उसकी यहाँ पर जो डिटेल्स हैं वो लिखी जाती हैं, उसका आधार कार्ड नंबर, उसका नेम, उसके पेरेंट्स का नेम, उसका जो भी जो पुराना पता है वो सारा यहाँ पे लिखा जाएगा। सेलर का भी यहाँ पे सारी डिटेल्स लिखी जाएंगी एंड यहाँ पर लिखा जाएगा कि बायर जो है होशो हवास में ये प्रॉपर्टी खरीद रहा है एंड सेलर जो है होशो हवास में ये प्रॉपर्टी बेच रहा है, इतने इतने में इनकी डील हुई है, सारा कुछ उसमें लिखा जाएगा। अब मेरा सवाल ये है कि क्या ये प्लेन पेपर पर लिख दें तो चलेगा? तो इसका जवाब है नहीं।
बेसिकली यहाँ पर बायर को एक एडिशनल कॉस्ट बियर करनी पड़ती है। देखिए भाई, एक्चुअल में क्या होता है, यहाँ पर होता यह है कि बायर को साथ में तो एक सेलर को उसने पैसे दिए, जो बेच रहा है खरीदार ने बेचने वाले को पैसे दिए नब्बे लाख रुपए, साथ में उसने क्या किया, यहाँ पर कुछ पैसा वो गवर्नमेंट को भी पे करेगा। अब गवर्नमेंट को पे करने का मकसद ये होता है कि गवर्नमेंट से वो पेपर खरीदना चाहता है, स्टैम्प पेपर जिसको बोलते हैं, तो उसको बोलते हैं स्टैम्प ड्यूटी यहाँ पर बायर के द्वारा पे की जाती है। बायर यहाँ पर क्या करेगा, बायर यहाँ पर गवर्नमेंट को कुछ पैसा पे करेगा जिसको बोलते हैं स्टैम्प ड्यूटी। अब स्टैम्प ड्यूटी जो है गवर्नमेंट को पे करता है बायर, कितनी होती है वो लगभग तीन से दस परसेंट के बीच में वेरी करती है स्टेट टू स्टेट। तो लेट से हम दिल्ली की अगर बात करें तो लगभग साढ़े पाँच यानी कि फाइव पॉइंट फाइव परसेंट यहाँ पर स्टैम्प ड्यूटी हमें देखने को मिलती है। लेट से यहाँ पर टोटल हमारी प्रॉपर्टी की वैल्यू कितनी है, एक करोड़ रुपए। तो दिल्ली की अगर कोई प्रॉपर्टी है तो यहाँ पर साढ़े पाँच लाख रुपए यानी कि पाँच पॉइंट पाँच यानी फाइव पॉइंट फाइव लाख रुपीज़ जो है बायर के द्वारा पे किए जाएंगे किसको, गवर्नमेंट को। बदले में गवर्नमेंट से क्या मिलेगा उसको, स्टैम्प पेपर। अब उस स्टैम्प पेपर के ऊपर ये जो सेल डीड है ये लिखी जाएगी। सो बेसिकली गवर्नमेंट जो है, कल को कानून जो है तभी आपकी रक्षा के लिए आ सकता है जब आपने कानून की नज़रों में एक लीगल पेपर पर लीगल रजिस्ट्री करवा रखी हो। तो अगर आप यहाँ पर कल को कानून की फोर्स चाहते हो तो यहाँ पर स्टैम्प ड्यूटी पे करनी पड़ती है। स्टैम्प ड्यूटी पे करने के बाद आप उसके ऊपर यहाँ पर अपनी सेल डीड तैयार करते हो एंड उसके बाद यहाँ पर जो है अगला स्टेप यहाँ पर उठाया जाता है वो है रजिस्ट्रेशन का। स्टैम्प ड्यूटी पे करी, स्टैम्प पेपर लिया, सेल डीड लिखी, अब जाओगे आप सब रजिस्ट्रार के पास। सब रजिस्ट्रार जो है वो सरकारी अफसर होता है जिसके सामने जाकर आपको यानी कि बायर को और सेलर को साथ ही में दो विटनेसेस को यहाँ पर साइन करने होते हैं डॉक्यूमेंट्स के ऊपर एंड सब रजिस्ट्रार के भी साइन होते हैं। उसके बाद यहाँ पर जो है आपके लेवल पर प्रॉपर्टी आपने खरीद ली यानी कि बायर की प्रॉपर्टी हो जाती है, मालिकाना हक बायर का आ जाता है। सो बेसिकली होगा क्या, सेल डीड तैयार हुई, सेल डीड के बाद आप गए किसके पास, सब रजिस्ट्रार के पास, उनकी अपॉइंटमेंट ली, उनसे मिले एंड सब रजिस्ट्रार सारी डॉक्यूमेंट्स चेक करते हैं। फिर वो बायर को बुलाते हैं, सेलर को बुलाते हैं, दोनों के साइन लेते हैं, विटनेसेस को बुलाते हैं, साइन लेते हैं। उसके बाद यहाँ पर उनकी फ़ोटोज़ होती हैं, जितने भी लोग वहाँ पर गए होते हैं उनकी फ़ोटोज़ होती हैं, उनके थंब प्रिंट्स लिए जाते हैं एंड यहाँ पर जो है सब रजिस्ट्रार के सामने सारा प्रोसेस कंप्लीट हो जाता है। अब इसके साथ ही यहाँ पर जो है रजिस्ट्रेशन हो गई, इसके साथ ही यहाँ पर पर्सनल लेवल पर तो सेल परचेज हो गई, यानी कि पर्सनल लेवल पर आप जो है जो बायर था वो मालिक बन गया और जो सेलर था उसका जो मालिकाना हक था वो खत्म हो गया। लेकिन सरकारी रिकॉर्ड्स में अभी भी काम अधूरा है। इसके बाद एक और स्टेप बन जाता है, बच जाता है, जहां पर आपको रिवेन्यू रिकॉर्ड्स में भी जाकर अपने नाम ये ज़मीन करवानी होती है। जो बायर होता है उसके बाद रिस्पॉन्सिबिलिटी उसकी हो जाती है कि वो सरकारी रिकॉर्ड्स में जाकर म्यूटेशन करवाए। अब क्या होती है म्यूटेशन, उसको भी हम आगे समझेंगे एंड क्यों ज़रूरी होती है म्यूटेशन उसको भी समझेंगे। बेसिकली ये जो पूरा प्रोसेस देखा इसमें हमने क्या लीगल है उसको थोड़ा सा हम यहाँ पे दोबारा देख लेते हैं। देखिए भाई, हमारा जो रजिस्ट्रेशन एक्ट है उसमें स्पष्ट किया गया है कि जब तक रजिस्ट्रेशन डीड के द्वारा यहाँ पर प्रॉपर्टी ट्रांसफ़र नहीं होती तब तक वो प्रॉपर्टी की जो ट्रांसफ़र है वो वैलिड नहीं होगी या लीगल नहीं होगी in the eyes of law. यानी कि ये जो प्रोसेस हमने यहाँ पर किया कि सब रजिस्ट्रार के पास जाकर उसको यहाँ पर हमने, उनके द्वारा यहाँ पर हमने प्रॉपर्टी का you know उनके सामने साइन किए एंड उनके साइन लिए, जब तक ये सब रजिस्ट्रार के सामने रजिस्ट्रेशन नहीं होगी तब तक ये जो प्रॉपर्टी का जो प्रोसेस है, ट्रांसफ़र का प्रोसेस जो है, इसे कंप्लीट नहीं माना जाएगा। इसी के साथ साथ यहाँ पर यह भी बता दिया गया कि चाहे वो कोई सेल डीड के अलावा भी कोई और हो सकता है, मान लीजिए गिफ्ट डीड भी हो, तब भी वो सब रजिस्ट्रार के सामने जाकर ही रजिस्ट्रेशन करवानी पड़ेगी। मान लीजिए आपके पेरेंट्स ने आपको कोई प्रॉपर्टी गिफ्ट कर दी, अब ये क्या हुआ, उसमें आप एक गिफ्ट डीड तैयार होगी जहां पर आपके पेरेंट्स लिख देंगे कि हम अपनी खुशी से अपने बेटे को या बेटी को ये प्रॉपर्टी गिफ्ट कर रहे हैं। तो अब ये गिफ्ट डीड तो तैयार हो गई, लेकिन जब तक इसको सब रजिस्ट्रार के सामने नहीं लेकर गए एंड उसके सामने यहाँ पर साइन नहीं हुए, उनके सामने यहाँ पर अटेस्टेशन नहीं हुई एंड उनके साइन नहीं हुए, तब तक ये जो जो गिफ्ट डीड है ये वैलिड या इनकम्प्लीट मानी जाएगी। सो बेसिकली सब रजिस्ट्रार के सामने यहाँ पे जो कार्रवाई होनी है ये होनी ज़रूरी हो जाती है हमारे रजिस्ट्रेशन एक्ट के तहत। उसके बाद हमें यहाँ पर जो मैंने कहा कि the process must be done at the office of sub registrar, यानी कि ऑफिस में जाकर ये प्रोसेस होता है। अब आती है बात म्यूटेशन की, ये तो थी बात you know registration की। फिर अब देख लेते हैं म्यूटेशन क्या होता है। बेसिकली म्यूटेशन क्या होता है, mutation of a property is the transfer और change of title entry in the revenue records of the local municipal corporation. अब देखो पर्सनल लेवल पे तो प्रॉपर्टी जो है ए ने बी या बायर ने सेलर से खरीद ली, लेकिन ये अभी बात सिर्फ हम दोनों के बीच में है। सरकार के जो रेवेन्यू रिकॉर्ड्स हैं, क्योंकि सरकार क्या है आपसे प्रॉपर्टी टैक्स भी कलेक्ट करती है, तो रेवेन्यू रिकॉर्ड्स में, क्योंकि ये जो रेवेन्यू रिकॉर्ड्स हैं ये पब्लिक रिकॉर्ड है, सरकार को इसमें यहाँ पर सारी जो डेटा एंट्री है वो करनी ज़रूरी होती है, क्योंकि इसी के बेसिस पर यहाँ पे प्रॉपर्टी टैक्स कलेक्ट किया जाता है। सो बेसिकली आपकी यानी कि बायर की ये रिस्पॉन्सिबिलिटी होगी कि रजिस्ट्रेशन कंप्लीट होने के बाद वो रेवेन्यू रिकॉर्ड्स में जाकर यानी कि म्यूटेशन करवाए। अब buyer completes, uh, once a buyer completes the land buying process, it is the responsibility, his responsibility to get the information registered, uh, updated in the revenue record. So इसी को म्यूटेशन बोला जाता है। Basically mutation helps the local authorities to fix the responsibility of the buyer to pay the tax. यहाँ पे बायर, क्योंकि देखिए भाई म्यूटेशन जब हो जाएगी तो सरकार को पता चल जाएगा, रेवेन्यू अथॉरिटीज को पता चल जाएगा कि नया मालिक कौन है, उसी से फिर वो आगे टैक्स वसूलेंगे। म्यूटेशन को यहाँ पर जो है अलग अलग नाम से अलग अलग स्टेट्स में जाना जाता है। कहीं पर खसरा खतौनी कहा जाता है, कहीं पे दाखिल खारिज कहा जाता है, कहीं पे सात बारह भी कहा जाता है। सो अलग अलग नाम से यहाँ पर जाना जाता है। अब कहता है जी अच्छा, एक और तरीका भी यहाँ पर होता है।
वो होता है प्रॉपर्टी को कुछ लोग ना ये पूरे प्रोसेस से बचने के लिए, स्टैम्प ड्यूटी से बचने के लिए कुछ लोग क्या करते हैं, प्रॉपर्टी को जीपीए यानी कि जनरल पावर ऑफ अटॉर्नी से खरीद लेते हैं। अब ये बहुत ही खतरनाक ट्रेंड है। सबसे पहले तो इसको एक एग्जाम्पल से समझते हैं। मान लीजिए आप मेरे पास आए कि भाई आपकी गाड़ी मुझे यहाँ पर खरीदनी है। मैंने आपसे कहा कि भाई गाड़ी का मालिकाना हक तो मैं अपने पास ही रखना चाहता हूँ, यानी कि मैं गाड़ी का मालिक तो मैं ही रहूँगा, लेकिन अगर तुम्हें मुझसे यहाँ पर गाड़ी को इस्तेमाल करने के लिए लेकर जाना है तो ले जाओ, मैं तुम्हें यहाँ पर जीपीए यानी कि जनरल पावर ऑफ अटॉर्नी दे रहा हूँ, तुम इस गाड़ी को जैसे मर्जी इस्तेमाल करो, इसको कमर्शियल के लिए चलाओ, इसको अपने प्राइवेट यूज़ के लिए यूज़ करो, इसका पेंट चेंज कराओ, इसको फर्दर जैसे मर्जी डिस्पोज ऑफ कर दो, मैं वो आपको यहाँ पर दे सकता हूँ, लेकिन मालिकाना हक जो है वो मेरे पास रहेगा। ऐसा क्यों? ऐसा इसलिए क्योंकि अगर मैं अगर आपको गाड़ी ट्रांसफ़र करता हूँ तो मेरे को स्टैम्प ड्यूटी पे करनी पड़ेगी, अगर नहीं करता हूँ, सिर्फ जीपीए दे रहा हूँ तो गाड़ी का मालिक मैं ही हूँ, आपको मैंने चलाने के लिए दे दी। ऐसा ही यहाँ पर जीपीए यूज़ होता है प्रॉपर्टी के केस में, यानी कि कुछ स्टैम्प ड्यूटी के पैसे बचाने के चक्कर में हमें देखने को मिलता है क्या होता है कि कुछ लोग जो हैं वो जनरल पावर ऑफ अटॉर्नी ले लेते हैं। जो बायर्स होते हैं बेसिकली, बायर क्या करेगा, बायर यहाँ पर सेलर से क्या कर लेगा, जनरल पावर ऑफ अटॉर्नी ले लेगा। बायर यहाँ पर सेलर को जाकर पैसे दे देगा, बदले में जनरल पावर ऑफ अटॉर्नी यहाँ से ले लेगा, यानी कि मालिकाना हक तो नहीं यहाँ पे ट्रांसफर होया, लेकिन यहाँ पर क्या हुआ, यहाँ पर जो भी ज़मीन को वो जिस तरह से भी इस्तेमाल करना चाहेगा बायर वो यहाँ पर कर लेगा, इतनी पावर उसके पास आ गई है। अब देखते हैं क्या कहता है जी, 2011 से पहले हमें देखने को मिलता है कि जनरल पावर ऑफ अटॉर्नी के द्वारा जो लैंड की ट्रांसफ़र थी या प्रॉपर्टी की ट्रांसफ़र थी, इट वाज वेरी रैम्पेंट, क्योंकि पैसे बचाने होते थे सबको स्टैम्प ड्यूटी के, एंड हर कोई जो है इस मेथड से यहाँ पर ट्रांसफ़र करवा रहा था प्रॉपर्टी की। लेकिन 2011 में सुप्रीम कोर्ट की एक जजमेंट आती है, उसमें यहाँ पर सुप्रीम कोर्ट ने सख्त रुख, रुख अपनाते हुए यहाँ पर ये जो जजमेंट का नाम है Suraj lamp and industries versus state of Haryana की ये जजमेंट थी 2011 की। वहाँ पर सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि the general power of attorney will not give ownership title to the buyer, यानी कि उससे जो ऑनरशिप टाइटल है, मालिकाना हक है, वो बायर के पास नहीं जाएगा। ना a general power means all inclusive power and you shall be answerable for any act of the attorney under these powers with respect to all your property matters such as selling, buying, renting, collecting rent, payment of taxes, repair, conducting cases. So जो भी है यहाँ पर आपको हर तरीके से प्रॉपर्टी को हैंडल करने की आज़ादी मिल जाती है अगर आपको सेलर की तरफ से जनरल पावर ऑफ अटॉर्नी मिल जाए। साथ ही में क्या कहता है जी, for transferring the property through general power of attorney the stamp duty is not required to be paid to the government. So basically ये स्टैम्प ड्यूटी का ही सारा चक्कर है जिसको बचाने के लिए जीपीए यहाँ पर हो जाती है।
अब एक चीज़ को समझ कर चलें, जीपीए का एक्चुअल यूज़ क्या था। ये देखिए इंडियंस जो है ना वो कहीं से भी कानून को घुमा के लूप होल्स ढूंढ कर उसका इस्तेमाल करना जानते हैं, लेकिन एक्चुअल यूज़ क्या था। अब कई बार क्या होता है कि मैं एक एनआरआई हूँ, एनआरआई होने के नाते मेरी जो प्रॉपर्टी यहाँ थी मैंने वो मैं मैनेज नहीं कर पा रहा हूँ, मैं यहाँ से उठा और अपने जो दूसरे देश में मैं चला गया, तो मैं अपने किसी रिश्तेदार को या अपने फैमिली फ्रेंड को जीपीए देकर चला जाऊंगा कि भाई मेरे पीछे से ये जो मेरी प्रॉपर्टी है इसको जो भी यहाँ पर संभालने की जिम्मेवारी वो तुम्हारी है, तुम्हें लीगली मैं यहाँ पर ऑथराइज करके जा रहा हूँ कि तुम इसका रेंट कलेक्ट करो, इसको रिपेयर करवाओ, इसके ऊपर कोई केस हो जाए तो वो देखो। तो जीपीए थी उस पर्पज़ के लिए, लेकिन हम इंडियंस हैं भाई, हमें पता है कि जीपीए का भी इस्तेमाल कैसे करना है, तो हमने इसका ये इस्तेमाल ढूंढा। लेकिन अगेन एज I said कि सुप्रीम कोर्ट ने इसके ऊपर रोक लगाई, लेकिन क्योंकि दिल्ली में ये बहुत ही बड़ा इशू है, दिल्ली में लगभग जो है पचास परसेंट से ज़्यादा प्रॉपर्टीज़ हैं वो जीपीए के थ्रू यहाँ पर ट्रांसफ़र हो रखी हैं, तो ऐसे में जो, जो दिल्ली सरकार है दो हज़ार तेरह में उनको यहाँ पर इसके ऊपर जो है रोक हटानी पड़ी। बेसिकली उनको जो ये रोक थी वो हटानी पड़ी ना। ये तो थी बात कि भाई कोई भी प्रॉपर्टी जो है वो जीपीए के द्वारा ना लें, कोई भी जो अवेयर बायर होगा वो कभी भी प्रॉपर्टी को जो है जीपीए के द्वारा यहाँ पर नहीं खरीदेगा, हमेशा वो क्या करेगा, वो यहाँ पर रजिस्ट्रेशन करवाएगा स्टैम्प ड्यूटी भर के। अब दूसरी बात ये कि जीपीए की तो हमने बात की, और किन किन चीज़ों का हमें ध्यान रखना चाहिए वो भी देख लेते हैं। कहते हैं जी always make sure that the possession of the property is with the seller only. आप जिस भी व्यक्ति से प्रॉपर्टी खरीद रहे हैं हमेशा ये ध्यान रखें कि जो पोजेशन है यानी कि जो उसके ऊपर कब्जा है प्रॉपर्टी के ऊपर वो उसी व्यक्ति का होना चाहिए जो आपको प्रॉपर्टी बेच रहा है, यानी कि सेलर। ऐसा ना हो कि कब्जा किसी और का, आपने प्रॉपर्टी खरीद ली, लेने गए तो वो कब्जा ही नहीं दे रहा। फिर क्या कहता है कि जी there is no lease और rent then do an enquiry, I mean if there is a lease और rented, the property is rented. अगर मान लीजिए मैं एक फ्लैट खरीदने जा रहा हूँ, जो सेलर है उसने ऑलरेडी उसको रेंट पे चढ़ा रखा है, तो मैं उस व्यक्ति के पास भी जाऊंगा जिस जिसको रेंट पे चढ़ा रखा है ये फ्लैट, उससे पूछूंगा कि भाई इसका प्रॉपर्टी का मालिक कौन है, कौन तुमसे पैसे लेने आता है, एक्चुअल में ये जो व्यक्ति मेरे को प्रॉपर्टी सेल कर भी रहा है क्या ये एक्चुअल मालिक है भी कि नहीं, तो उसके भी यहाँ पर मैं सारी जानकारी निकालूंगा। रजिस्ट्रार ऑफिस में भी आप जाओ, वहाँ पर भी प्रॉपर्टी से जुड़े हुए जो पुराने कागज़ हैं, क्योंकि पब्लिक रिकॉर्ड्स होते हैं, वहाँ पर जाकर आप ले सकते हो। एंड पिछले तीस चालीस साल में आप देखिए कि किसके पास ये प्रॉपर्टी रही है, कौन से कौन से इसके मालिक रहे। साथ ही में यहाँ पर जो भी प्रॉपर्टी खरीद रहे हो उसकी प्रॉपर मेजरमेंट करो कि जो प्रॉपर्टी का एरिया आपको बताया गया क्या वाकई में उतना एरिया है, उससे कम तो नहीं है, वो सब यहाँ पर देखिए। साथ ही में यहाँ पर देखिए कि कोई ड्यूज़ पेंडिंग ना हो, कोई लोन अमाउंट पेंडिंग ना हो, कोई टैक्स यहाँ पर पेंडिंग ना हो उस प्रॉपर्टी के ऊपर, सोसाइटी ड्यूज़ पेंडिंग ना हो। अगर कोई प्रॉपर्टी के ऊपर ड्यूज़ पेंडिंग है तो रजिस्ट्रार ऑफिस में जो आप जाओगे तो रजिस्ट्रार जो है उसको रजिस्टर करने से मना कर सकता है।
क्या कहता है जी, land must be unencumbered, free from any type of charge और मॉर्गेज। यहाँ पर कोई गिरवी ना रखी गई हो वो लैंड, एंड इस चीज़ को भी इंश्योर करना आपकी रिस्पॉन्सिबिलिटी हो जाती है। फिर क्या कहता है जी कि कोई भी पेंडिंग सूट ना हो, यानी कि उस प्रॉपर्टी के ऊपर कोई भी केस ना चल रहा हो या वो प्रॉपर्टी किसी केस का हिस्सा ना हो, इस चीज़ का भी ध्यान रखें। क्योंकि मान लीजिए आज आपने प्रॉपर्टी खरीद ली और उसके ऊपर ऑलरेडी कोई केस कर रखा था किसी ने, एंड जिससे आपने खरीदी उसका मालिकाना हक ही कल को कोर्ट ने कैंसिल कर दिया, किसी और को मालिक बना दिया, तो आपका जो राइट था एज अ बायर वो इफेक्ट हो जाएगा अगर किसी और को मालिकाना हक मिल गया तो, राइट। सो कोई भी उसके ऊपर केस नहीं होना चाहिए, इसका हमें ध्यान रखना चाहिए। एंड बाकी जितनी भी डॉक्यूमेंट्स होती हैं प्रॉपर्टी की डिटेल्स, वो सब हमें ध्यान से चेक करनी चाहिए। उसके अलावा क्या है जी कि जो भी आपकी स्टैम्प ड्यूटी बनती है, लेट्स से आप एक करोड़ रुपए की प्रॉपर्टी है, स्टैम्प ड्यूटी बनती है साढ़े पाँच लाख यानी कि पाँच पॉइंट पाँच लाख रुपए, तो प्रॉपरली कैलकुलेट करो। अगर आपने स्टैम्प ड्यूटी कम पे की है तो उसकी वजह से भी आपका जो लीगल राइट है प्रॉपर्टी के ऊपर वो यहाँ पर इम्पैक्ट हो सकता है। हमेशा जो स्टैम्प ड्यूटी बनती है उसको कैसे कैलकुलेट किया जाता है, उसको सर्कल रेट के ऊपर कलेक्ट किया जाता है, या फिर एक्चुअल मान लीजिए यहाँ पे सर्कल रेट जो कि सरकार के द्वारा तय किया रेट है उस प्रॉपर्टी का वो एक करोड़ रुपए है, आपको वो प्रॉपर्टी मिल रही है डेढ़ करोड़ रुपए में, तो विच एवर इज़ हायर उसके ऊपर यहाँ पर जो है वो स्टैम्प ड्यूटी का रेट तय किया जाता है। स्टैम्प ड्यूटी के अलावा यहाँ पे रजिस्ट्रेशन चार्ज भी आपको लगाया जाता है सरकार को, आप रजिस्ट्रेशन चार्ज भी जो लगभग एक, एक परसेंट होता है आपकी प्रॉपर्टी की वैल्यू का, वो यहाँ पर आपको पे करना होता है। साथ ही में ये ध्यान रखें कि प्रॉपर्टी जो है आप अगर फीमेल्स के नाम रजिस्टर करवाते हैं तो वो ज़्यादा बेटर है, क्योंकि फीमेल्स को जो यहाँ पे स्टैम्प ड्यूटी जो पे करनी होती है वो लेस होती है as compare to males. So basically एक स्टेप था to empower, empower the women. So ये भी एक चीज़ का हमें ध्यान रखना चाहिए। तो ये थी कुछ बातें जनरल सी जिनका हमें ध्यान रखना चाहिए जब भी हम कोई प्रॉपर्टी की सेल परचेज कर रहे हैं। आई होप कि आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। एंड, uh, कोई भी परचेज आप करना चाहें study iq से कोर्स, तो उसका प्रोसेस बहुत ही सिंपल है, उसमें कोई रजिस्ट्रेशन आपको नहीं करवानी है। सिंपल सा एक चांद 33 का कोड यूज़ करो एंड उसमें आपको 33% का डिस्काउंट मिलेगा। अगली वीडियो में फिर एक बार मिलेंगे। Till then thank you and have a great day ahead. Thank you.